नमस्कार दोस्तों आज MS Word की यह अगली क्लास है तीसरी क्लास दो क्लास हो चुकी है MS Word की पहले ही और आप लोग वहाँ पे होम टैब का क्लिप बोर्ड और फॉन्ट यह दोनों टैब स्टीक चुके हैं ग्रूप हम लोग अगला ग्रूप पे चलते हैं वह है पराग्राफ ग् कर लाता हूं सॉर्डी वर्ड पर नहीं MS Word ठीक है तो अभी MS Word अभ शामने विन वर्ड रन कमांड का होता है अभी जिसे मैं MS Word ऑपन किया और मुझे होम टैब का कुछ भी दीख नहीं रहा है तो आपको मैंने बताया वहाँ तक यहाँ पर राइट क्लिक करोगे और मिनिमाई दर रिवन को हटा दो गया अब तो फिर क्या होगा वह सारे आप्षिंस यहां पर सामने आपके आ जाएंगे ठीक है तो हम लोग इससे पहले होम टैप में क्लिप बोर्ड और फॉंट पढ़ लिया है इससे पहले अगर आपने यह नहीं देखा है यह वीडियो तो अब यह तीसरी क्लास है इसमें हम लोग आगे पढ़ेंगे मतलब पैरग्राफ पढ़ेंगे यह पैरग्राफ आप देख पा रहे होंगे आपको एक बार में जूम करके यहां पर सारा कुछ दिखा दे दूँ जिससे की आप उसके बार में हम लोग एक लाएं से पढ़ते च चलो अब मैं देखता हूं ना ठीक है आप इसलिए जब मैं जूम कर रहा हूं तो आपको माउस पॉइंटर वहां नहीं दिखेंगे जहां पर में मेरा रहता है तो अभी जिससे मैं इसपे क्लिक कर रहा हूं माउस पॉइंटर कहीं और दिख रहा होगा तो यह बुलेट है आपको फर्स्ट ऑफ्सन यह कलर चेंज हुआ है यह यह लो हुआ है वह आप तु देख सकते हो आरा मुसरी तो यह बुलेट है ठीक है जिसके बारे में हम लोगों ने पहले चर्चा कर चुका है वर्ड पैड में लेकिन उसमें बुलेट में बहुत ज्यादा खास चीज है इसके अंदर बहुत कुछ है वो मैं बताऊंगा भी अब मैं चलता हूं नंबर यह भी हम लोग वर्ड पैड में देख चुके हैं लेकिन इसके अंदर में कुछ-कुछ न्यू चीज है यह करेंट लिस्ट यह मल्टी नंबर बोलते हैं इसको एक साथ दो तीन नंबर हम उसको आपicky रहे हैं इसके क letsohsi अंदर फिर शौट है फिर लैपट अलाइनमेंट मिल मेंटर राइच अलाइनमेंटぞतीफाी लाईन स्पेसिंग कोुर सेटिंग और यह बoreडर तो कि यह सारे ओप्शन प्यरग्राफ में रहान लोग irre करकर समझते हैं जसे क्या उगर का होता है देखो बुलेट तो हम लोग जानते हैं क्या होता है कि हर ایک paragraph से पहले bullet आता है टीक है यादी आP paragraph को select करो तो आप कोशी से type कटें है लो टाह सा याश से बड़ा कर लेता हूं आप यस डाइप कर दो पहले bullet करता है तो फिर ठीसरा बिल्ट आ गया तो इंटर पेZ करने का पराग्रावफ देन रहता है और पराग्राव कि यह first में भी बूनिताना था है था इसी तरह काम सेम नमर भी कर नहाइश तैसे मैं सलगप कर लू और नमर पियाकर यह नहीं कर दू तो क्या होगा बुलिट के इसम के नम्मर चले गया लेकिन इसमें कुछ खास है वो हम दोग देखते हैं सबसे इसे बड़ी बात यहाँ पी क्या है बुलिट मे आपको जैसा बुलिट चाहिए वो आपको भे उसकता है सबसे पहला चीजी आई है जो एक चाह वापके मन्में जो भी आ सकता है पिक्चर आ सकता है या फिर बुलेट को जो भी मन्में आ जाया जो भी कहीं आप देख लिए, वो सारा ला सकते हैं, कहां से ला सकते हैं, पहले हम दोग वर्ड पैड में ये वाला बुलेट पढ़े थे, नॉर्मल बुलेट जो उसमें चेंज नहीं होता था, लेकिन इसमें कहा है, आप ब्लैंक वाला ये वाला बुलेट प्लस आप देख पा रहे ह इसे में जूम करके दिखा देता हूं तो यह बैसा है जिसमें कि आप क्या कर सकते हो जितना भी चीज आप सोच सकते हो वह सारा जहां बैट है कैसे यहां पे शिम्बॉल है और पिक्चर है पिक्चर मतलब हो गया कि आप नेट से या कहीं से भी आपके सिष्टम में जो ही पिक्चर है नेट से डाउनलोड करके आप कर सकते हैं और सिम्बॉल मतलब है कि इस दुनिया में साइट जितना सिम्बॉल होगा दुनिया की बात छोड़ते हैं अभी MS वर्ड की बात करते हैं दुनिया तरह बड़ा होगा ठीक MS वर्ड में जितने सिम्बॉल दिये हो गए हैं आप देख पा रहे हो कि यह कुछ कम नहीं है ठीक है यह इतना सा नहीं है मतलब इसे मैं अगर अच्छे देखो तो आप देख लो बहुत सारा है इसमें भी बहुत सारा है जो जिसमें भी च उपल लेंका है की कर देंगे तो यहां पर क्या होगा यह वाला स्रिम बॉला जाएगा अठीक है अब लों देखते है पिक्चर कैसे इंसर्ट करते हैं यहां पर पिक्चर में मैं मैं जब क्लिक करोंगा तो मिरे सिस्टम में जो फिक्चर से इंपोर्ट π wyb Whis seis ए पे इंपोर इस में है यह बहुत सारा पिक्चेर तो already इसमें है ही इसके अलावा यहीए इसमें भी आपको नहीं नाम यह ले ल कि मुझे कुछ और चाहिए मुझे इंटरनेट से में डाॉंलोड कर लो आफ क्या कर सकते हो इंटरनेट में डा耀ॉलोड कर सकते हो मेरे पास इसमें मैं इक काम करता हूं इंटरनेट से हीं कोई पिक्र में डा viral कर रिता हूं ठीक है तो मैं Google Chrome पे कर लिता हूं सपोोज मुझे बाईक की पिक्चर डाल दूनी सपोज बृट के जगा पर क्या हो मेरा बृट बाईक ही टालर्ड में कर लिता हूं तो अभी Chrome ओपन होगी तो में कर दो अभी उसकाला को दिखा दो यहां से import में क्या होगा यह कर लिता हूँ मैं तो इस अपर लेगा करो import में जाओंगा मैं और जहां भी picture में ने save किया और रखा है यहां पर लिखता हूँ गुलेट बाइक पिक तो सपोज मुझे यह वाला में सेलेक्ट कर लेका है तो इसे ही मुझे गुलेट बना देना है मैंने picture में गया कि यह से save कर दिया ठीक है यह हो गया ठीक है चलो यह से हो गया अब गया कर दो मैं इंपोर्ट में जाओंगा और picture में आप देख पा रहे होगा यहां पर डाउनलोड में बाइक आ गई है अब इसे मैं add कर देता हूँ अब देखो कि यहां पर add हो गया अब आगे कर देता हूँ आप देखो कि जितनी भी सारे bullet थे अब मैं यही टाइब करना से दो करता हूँ ठीक है अब देखो उस जवह पर real का bullet ही आ रहा है ठीक है तो आप यह कर दिए कि बुलेट को चेंज कर देकिसे चरवाइब इससे आप तो यह जरू सिख चुके हैं कि हम लोग किसी भी टाइब का बुलेट हो या कर सकते हैं अपने वर्ड में ला सकते हैं ठीक है तो यह वर्ड पैट के मतलब थोड़ा बड़ा ओप्सन होता है इसमें इसमें एरिया दिखा मेने आपको कि कीवें सिम्बॉल यहां से ले सकते हो और कुछ भी कर सकते हो यहां से आप समझ चुक्ल और यहां पर है मल्टी लेवल इस्टर का है प्रश्ट का है तेक यहां से क्लियर हो तेक आगे हम लोग चलते हैं कि नंबर में क्या आप नंबर बहुत सिंपल सा है जो आप देख पा रहेंगे कि हम लोग यह जी जी वर्ड पैड में पढ़ चुके थे इसके लिए में से अतनी टेंस नहीं होगा पताने में कि यह आप लो पर जो इसमें जो भी नंबर चाहिए वह मिल जाएगा लेकिन हम यह तो है यह वर्ड पैड तो है नहीं इसमें इतना शोटा ता ओप्सन नहीं रहेगा इसमें कुछ नया ओप्शन है जैसे सब्पोज करो आपको नंबर जो सुरू करना है वह 100 से सुरू करना है एक सी नहीं नंबर फॉर्मेट है ठीक है आप इसमें जाके एक्शली यह नहीं है वह लेवल वाला मास से चेंज लेवल लिष्ट में है सेट नमरिंग वैल्यू ठीक है यह थर्ड ऑप्सन है सेट नमरिंग वैल्यू है यह क्या करता है यहां पर मुझे इच्छा होगी कि 101 सिसरू हो यह यहां पर मैंने क्या किया 101 लिख दिया इसे आप थार साथ जूम करके देख लो फिर से मैंने क्या किया उससे पहले मैं कहां गया बुलेट पे गया ठीक है नमर पे गया सबसे लाश्ट ऑप्शन थार्ड ऑप्शन जो है स्टेट नमरिंग वाली इससे मैंने चूच किया तो यहां पर क्या हुआ यहां पर हम यह सीखे कि हम लोग कोई भी नमरों कहीं से आप जिसे यह वाला लेता हूं तो इसी मुझे सौस जरू कर लिए तो इस वी भी मैं कर सकता हूं यहां पर मैं गया फिर से लिख दूगा सौ ठीक है अब देख़ो आप सीजी सुरूर है जो तो यहां पर क्या होगा है तो यहां पर क्या होगा है तो यहां पर क्या होगा है तो यहां तक आप कंफर्म हो चुके होंगे जो की चीज है आप नमर में क्या सब्सक्राइब कर सकते हैं बिलिट के क्या सब्सक्राइब तो इक जो नई चीज है उस पर हम लोग चर्जा कर ल मेरा पेज पिरितर से ब्लैंक है अब लोग आगे बढ़ते है तुछ दे बले मल्टी लेवल लिश्ट सपोस्परो मैंने यह लिग चूज किया इसमें क्या होता है जैसे आप कुछ टाइप कर रहे है तेरा अब आप यहां पे अगर नेक्स चाहिए तो यहां पे क्या करने आपको अभी एक वार आप देख लो फिर आप अटमेटिक समझा जाएगा अब देरा टू टाइप अब कुछ लिखते हैं सब्सक्राइब नहीं कर रहेता है तो बच्पर में ही पढ़ा हुआ है अंदर जोने ग्रामर नहीं पढ़ना है मुझे तो नौन में लिखा है अब क्या ही है जो पांच टैब लिख्योंगा मैं तो यह तो कोई नया नमर से होना चाहिए मैं इंटर पेस करता हूं दो लिखा रहा आप क्या करना है मुझे बस टैब ऐपस बटन आपके कीबोड में लेप साइड में उपर से तीसरा है ठीक है तो आप उसे टैब लिखा हो है उसों टैब जैसे करोगे तो वह देखो अब ए आ गया अब सपोज बोस्ट नंब जानते हैं रोकर नाओ फिर भी आगया कामन नाओ ठीक है सी आगया मैटेरियल नाओ डी आगया इस तरह से ओगया सबोज अब हमको इसकी अंदर में कुछ चाहिए अब मुझे एक और छेट फिर से मैं टैब करोंगा एक पूर यहां नहीं जिस्से डी आया था अब मैं डूजे दी ने चीज ने शेट और छेट आप तो टैब करने से क्या हो आगे आब क्या करोगे फिर से कुछ लिख सकते है वन तू थ्री फो अब सपोज करो यहां पर ध्यान रखना है टैब से में आगे बहा है ठीक है अब सपोज करो मैं फाइब प्या आता हूँ अब फिर से मुझे डी चाहिए मतलब हुआ कि यह जो सी लिखा हुआ है इसी का next यहां पर दी आना चाहिए तो कैसे आगा तो यहां पर हम लोग backspace करेंगे ठीक है यहां दी लिखेंगे और जिस तरह उपर लिखा होगा जो format में दी लिखा हूँ है और एक bracket दिया हुआ यह करेंगे और tab दोएंगा तो मैंने क्या किया फिर से मैं करता हूँ अब यहां पे जो उपर फॉर्मेट दिया हूँ उसी फॉर्मेट में डी लिखता हूँ और ब्रैकेट बंद कर रहते हूँ और टैब दबा जाता हूँ आप देखोगे यह जो ए बी सी टी का कॉलम एकदम सीधा आया हुआ अब मैं कुछ भी फिर से लिखना सुरू करोगे फिर 2 लिखोगे और फिर ब्रैकेट को बंद करोगे टैब करोगे ठीक है जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ वही में दिखा रहा हूँ आप देखोगे 1 और 2 है क्या है और लाइनिंग दम सेम आ गया आप किछ भी लिखोगे तो 1,2,3,4,5 आ रहा है फिर मुझे एभी सी देखोगे तो यहां पर आप छे पर करोगे और क्या रिखोगे यहां टी लिखोगे डी तो हो चुकिए एफ जी जी लिखोगे और बैकेट बंद करते हैं तरह के जो है नमरिंग कर सकते हैं एक साथ है तो यह वर्ड पैट में नहीं था तो आप यह चीज़ देख लिए है ह सबसे खासित जो MS Word की है बुलेट में भी देख लिए मैंने बुलेट इंसर्ट करके और यहां भी मैंने देख लिए ठीक है अब हम लोग चलते हैं डिक्रीज इंडेंट और इंप्रिजिमेंट ठीक है अब मैं वर्ड पैड में आपको तर्स दिखा लिए वर्ड पैड के ल पहले ही ठीक है तो मैं यहां पर वो चीज़ नहीं बता रहा हूं बस उसका सौटकर्ट की बताऊंगा और यहां पर हम लोग ने इस तीन का भी यूज क्या किया था सेख चुका था ठीक है अगर आपको यह तीनों का यूज नहीं पता है और इधर भी एक राइट साड भी म इसने आपको के लिए वहां पर हमने बताया हुआ है साला कुछ भी मैं वर्ड पैड इंबस यह दिखा रहा था कि यह वाल आपसम हम लोगों ने पढ़ चुका है पहले से तो मुझे यह बताने की जिरत नहीं है डिक्रिज इंडिंट और इंडिंड क्या होती है अब पिछल अब लोग बढ़ते हैं इसका सॉट कट की देख लेते हैं इस इंपोर्टन है कि इससे पहले भी नहीं ठागते है तो डिक्रिज इंडिंट का जो सॉट कट की होता है वह हता है कंट्रोल प्लस अम तो यह कंट्रोल प्लस अम जो है वह डिक्रिज इंडिंट का सॉट कट की होता है ठीक है सॉट करी इस फ्लस दो और योदि इसी को में बात करूं इंक्रीज इंडेंट की इंक्रीज इंडेंट की में बात करूं और मैं शिफ भी के यूज करके इसको छटा कर देता हूं जो shortcut की अबनी पढ़ा था इंक्रीज इंडेंट की बात करूं तो वह बहुत छोटा सा होता है अब जिससे मुझे यहां पर एक और चीख शीख रहते हैं जिससे मुझे क्या करना है कि कंट्रोल प्रस एंडेंट करना है तो आप यह करेंगे सब को स्लेक्ट करना पड़ेगा और हम चाहरे हैं कि स्रिफ कंट्रोल स्लेक्ट होता है और यह एंडेंट कैसे होगा आप पहले कंट्रोल प्रस के स्लेक्ट करोगे ठीक है और कंट्रोल प्रेस करना है कीबोर्ट से क्या करना है कंट्रोल प्रेस करना है और तब इस M को select हो दोनों select होगे आप मैं इसे control C से copy कर देता हूँ और यहां पर मैं नीचे लिखना है मुझे तो यहां पर paste कर देता हूँ ठीक है तो आप क्या हो control M paste होगे तो जदी आपको increase indent करना है तो आप control M करोगे ठीक है तो यहां पर यहां पर यहां से समझ चुके होगे इसके बाद आती है तो इसमें हम लोग क्या करते है कि जो भी मैंने लिखा हो गाँ जैसे इसके लिए मुझे थर सा पेज को मैं इसे हांपा देता हूँ और size कुछा चुटा कर देता हूँ इसमें नम्मर लिखता हूँ इसमें आप कुछ कुछ नमर एक ही पेज का मैं नमर लिख रहा हूँ इसमें नमर लिख रहा हूँ यह मैंने नमर लिखा हूँ यह किसी भी लिश्ट का नमर हो सकता है कोई भी आप लिश्ट बना उसका नमर हो सकता है इसमें कोई और नहीं है अभी मैं जाता हूं यहां पर होवी टाप में जा रहा हूं और यहां पर शॉर्ट में गया हूं अब पेरग्राफ में खुट डिलेक्ट कर लिए कि नंबर है वो ठीक है आप उससे मैं přेसमी उपनडिंग में कर दो उ अब देखो कि कि पहले क्या हो है 15 यदि है फिर 25 यदि क्शेफपन श соврем रिकी फिर से उसी में जाता हूं उस्रेता हूं और डिसंडिंग कर दो खूर रीचू आरह कर दो आ दो करना ऐं इसी तरह स्की बाद की मैं करहा है तो यहापी?